हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड, आप अपने YouTube video को सर्च रिजल्ट में कैसे लाएं, कैसे अपनी Video को टॉप पे रैंक कराएं कि कोई भी उस टॉपिक की Video को YouTube पे सर्च करने के लिए जाता है तो आपकी Video टॉप पे दिखे। जैसे मैं अपने किसी Video को सर्च करके आपको दिखाता हूं कि टॉप पे Video कैसे रैंक करता है। मैं यहाँ पे एक Video को सर्च कर लेता हूं कि एजीओ से रिटर्न कैसे करे, तो आप देख सकते हो Zeya Technical की Video आपको टॉप पे रैंक करती हुई दिख रही होगी। अगर आप भी अपने मोबाइल फोन के अंदर एजीओ से रिलेटेड सर्च करोगे तो मेरी ही Video आपको टॉप पे रैंक करती हुई दिखेगी। इसी तरीके से मैं सर्च कर लेता हूँ YouTube चैनल आर्ट कैसे बनाए, तो देख सकते हो ये भी Video मेरी टॉप पे रैंक कर रही है। जरूरी नहीं वन पे करे, लेकिन टॉप टेन के अंदर जरूर रैंक करती है मेरी Video. अमेजॉन से रिलेटेड करोगे तो मेरी Video आपको दिख जाएगी, Zeya Technical की कोई ना कोई Video. तो कैसे आपको Video को टॉप पे रैंक कराना है, क्या कुछ करना होता है टॉप पे रैंक कराने के लिए, सब कुछ इस Video के अंदर मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं। क्योंकि अगर आपकी Video YouTube पे टॉप पे रैंक करेगी तो उस Video पे व्यूज आएगा, जाहिर सी बात है, व्यूज आएगा तो आपका चैनल ग्रो होगा, सब्सक्राइबर सब कुछ ऑल ओवर इंक्रीज होगा। तो इस Video के अंदर मैं आपको सब कुछ डिटेल्स में अच्छे से समझाने वाला हूं। इस Video को आप कंप्लीट वॉच कर लो। इस Video को देखने के बाद आपकी भी Video YouTube पे रैंक करेगी, टॉप पे सर्च रिजल्ट में आएगी। तो चलिए Video को स्टार्ट कर लेते हैं। इससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको Video अच्छी लगे तो Video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए Video को स्टार्ट कर लेते हैं। किसी भी Video को सर्च रिजल्ट में लाने के लिए, टॉप पे रैंक कराने के लिए आपको दो पॉइंट पे ध्यान देना होगा। पहला पॉइंट ये है कि आपकी Video की जो टॉपिक है उस टॉपिक की Video को किस कीवर्ड, किस टाइटल से YouTube पे सबसे ज्यादा बार देखा गया है, किस कीवर्ड, किस टाइटल के रिजल्ट में YouTube उस Video को दिखा रहा है। मतलब आपको यह समझना होगा कि किस क्वेश्चन का आपका Video सॉल्यूशन है। ये अगर आप समझ लेते हो तो आपका Video 110% YouTube टॉप पे रैंक करेगा, सर्च रिजल्ट में भी दिखेगा और आपकी Video पे व्यूज आएगा, आपका चैनल ऑल ओवर ग्रो करेगा। और दूसरा चीज थंबनेल है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आपको वो कीवर्ड कैसे पता करना है, वो टाइटल कैसे पता करना है। आप जब भी किसी Video को YouTube पे अपलोड करने के लिए जाते हो, आपका चैनल किसी भी कैटेगरीज का है, आपका Video किसी भी टॉपिक का है, आपको सेम ये इसी स्टेप को फॉलो करना है अपने चैनल पे अपने Video को अपलोड करते वक्त। किसी भी Video को आप अपलोड करते हो तो उसमें टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन, हैशटैग आप यूज करते हो। आपकी Video किसी भी टॉपिक की हो, आपको अपने Video में टाइटल टैग कैसे यूज करना है, क्योंकि सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट होता है वो टाइटल टैग ही होता है। अगर आपकी Video में टाइटल टैग सही तरीके से लगा होगा तो आपकी Video सर्च रिजल्ट में भी दिखेगी, टॉप पे भी रैंक करेगी। तो कैसे पता करना है कि कौन से कीवर्ड, कौन से टाइटल से सबसे ज्यादा बार इस Video को YouTube दिखा रहा है, किस क्वेश्चन के आंसर में वो Video आ रहा है, तो वो क्वेश्चन आपको पता करना होगा और आपको अपने Video के टैग के अंदर, टाइटल के अंदर, डिस्क्रिप्शन के अंदर उसको यूज करना होगा। तो उसको कैसे पता करना है, उसको पता करने के लिए आपको अपने फोन के अंदर क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है, गूगल को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपकी Video का जो भी टॉपिक है आपको सर्च कर लेना है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम एक टॉपिक ले लेते हैं कोई भी अपने मन से। यहाँ पे मैं ले लेता हूँ कि Video का बैकग्राउंड कैसे रिमूव करें। तो यहाँ पे आपको इंग्लिश में लिख देना है how to remove video background. एक बार इंग्लिश में आपको लिखकर सर्च करना है। सर्च करोगे, स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आओगे, यहाँ पे जो भी आपको कीवर्ड दिख रहा है क्वेश्चन मार्क वाला, आपको यहाँ पे इसको कॉपी में नोट कर लेना है या फिर इसको कॉपी करके अपने Video के टैग में और टाइटल में यूज करना है। कोई भी इसमें से देख लो, एक को उठाकर आप टाइटल में यूज कर लो और उसके बाद जो भी आपको दिख रहा है उसको आप अपने Video के टैग में यूज करो। उसके बाद यहाँ पे इस एक बार इसी चीज को आप हिंदी में सर्च कर लो कि Video के बैकग्राउंड को कैसे रिमूव किया जाता है। इसको लिखने के बाद जो भी नीचे में आपको क्वेश्चन मार्क वाला दिखेगा टाइट कीवर्ड, उसको आपको लिखना है। लिखने के बाद इसको भी आपको अपने Video के टैग के अंदर यूज करना है और इसी में से आपको अपने Video के डिस्क्रिप्शन के अंदर भी यूज करना है। एक और तरीका है, आप YouTube पे जाओ, YouTube पे जाने के बाद YouTube पे जिस भी टॉपिक की Video को अपलोड कर रहे हो YouTube पे सर्च करो। सर्च करोगे तो यहाँ पे भी आपको जो भी पॉपुलर Video दिखेगी जिसपे सबसे ज्यादा व्यूज आया हुआ है उसके टाइटल को आप कॉपी कर लो। कॉपी करने के बाद आपको अपने Video के डिस्क्रिप्शन में उसको लिख देना है अच्छे तरीके से, तो आपका Video 110% सर्च रिजल्ट में दिखेगा। Video में टाइटल, टैग, हैशटैग, डिस्क्रिप्शन लिखने का सही तरीका क्या है? अगर उसको आप जैसे तैसे लिख देते हो तो उसका आपको कोई भी बेनिफिट नहीं होगा। उसको सही तरीके से अप्लाई करोगे जब भी उसका रिजल्ट आएगा आपको। तो आपको सही तरीका क्या है उसको अप्लाई करने का, जो भी अपने Video का टाइटल बनाते हो टाइटल को आपको तीन जगह पे लिखना है। जो भी आपकी Video का टाइटल उसको कॉपी करो, कॉपी करने के बाद डिस्क्रिप्शन में भी उसको सबसे फ्रंट पे सबसे ऊपर में पेस्ट करो और उसी टाइटल को कॉपी करके आपको अपने टैग में भी डालना है। आपका जो Video का टाइटल है वो आपके टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन और टाइटल तीनों जगह पे होना चाहिए सेम सेम। YouTube का एल्गोरिथम उसी तरीके से काम करता है। फिर आपको अपने जो सोशल मीडिया का लिंक वगैरह है डिस्क्रिप्शन में डालते हो वो डालो। उसको डालने के बाद नीचे में टैग फॉर रेफरेंस लिखने के बाद आप जो भी आपको टैग डालना है, मैंने बताया था टैग कैसे डालना है, आपको YouTube पे सर्च कर लेना है उस टॉपिक की Video को, और जो भी पॉपुलर Video आता है उसके आपको टैग को कॉपी, टाइटल को कॉपी करना है। टाइटल को कॉपी करने के बाद अपने Video के डिस्क्रिप्शन में उसको अच्छे तरीके से लिख देना है। सेकंड पॉइंट जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपकी Video का थंबनेल कैसा है। अगर आपकी Video का थंबनेल अच्छा नहीं है, अट्रैक्टिव नहीं है, लेकिन आपकी Video काफी अच्छी है, ऑल ओवर सब कुछ आपका अच्छा है, टाइटल, टैग, हैशटैग, डिस्क्रिप्शन सब कुछ आपने अच्छे तरीके से अप्लाई किया है, लेकिन आपकी Video का थंबनेल अच्छा नहीं है, तो आपकी उस Video पे कभी भी व्यूज नहीं आएगा। आपकी Video सर्च रिजल्ट में भी दिखेगी, टॉप पे रैंक भी करेगी, लेकिन आपकी उस Video पे कोई क्लिक नहीं करेगा क्योंकि आपकी Video का थंबनेल खराब है, लेकिन आपकी Video काफी अच्छी। देखिए, जब भी आप किसी Video को YouTube पे अपलोड करते हैं उसके कुछ मिनट बाद उस टॉपिक की Video को आप YouTube पे सर्च करोगे तो आपकी Video भी वहां पे टॉप पे रैंक कर रही होती है। लेकिन आपकी Video अचानक गैप क्यों हो जाती है, आपकी Video का ग्राफ अचानक गिर क्यों जाता है, इसका सबसे बड़ा रीजन ये होता है कि YouTube आपकी Video को चेक करता है। YouTube आपकी Video को जितने लोगों तक रिकमेंड करता है उसमें से YouTube आपकी Video का रिजल्ट देखता है। फॉर एग्जाम्पल आपकी Video को YouTube 500 लोगों तक भेजता है तो YouTube उसमें से ये देखता है कि कितने लोग आपकी Video को क्लिक कर रहे हैं और कितने लोग आपकी Video को इग्नोर करेंगे। थंबनेल अच्छा होगा तो क्लिक कर लेंगे। वहीं अगर आप क्लिक कर लेते हैं तो आपकी Video का क्लिक थ्रू रेट अच्छा रहेगा, तो आपकी Video सर्च रिजल्ट में भी दिखेगी, साथ ही आपकी Video को YouTube और लोगों तक रिकमेंड करेगा। 500 तक किया है तो आपकी Video को 1000 और लोगों तक भेज देगा। वहीं आपकी Video पे लोग क्लिक नहीं करेंगे, उसका क्लिक थ्रू रेट बिल्कुल खराब हो जाता है, तो आपकी Video को YouTube उसी हाल में छोड़ देगा, उस Video पे व्यूज आना बंद हो जाएगा। तो इसमें सबसे बड़ा खेल किसका है? सबसे बड़ा खेल जो आपके थंबनेल का है। अगर आपका थंबनेल अच्छा होगा तो 100% आपकी Video पे व्यूज आएगा। क्लिक थ्रू रेट जो है आपका 6 से ज्यादा का होना चाहिए, 6 7 का होना चाहिए। अगर 6 7 का आपका क्लिक थ्रू रेट होगा तो काफी अच्छा क्लिक थ्रू रेट है, उस पर कुछ ना कुछ आपको पर डे व्यूज आता रहेगा। वहीं क्लिक थ्रू रेट अगर आपका खराब हो जाता है तो उस Video को YouTube छोड़ देता है उसी हाल में, क्योंकि YouTube को लगने लगता है कि इस Video से लोगों को कोई फायदा नहीं है, कोई बेनिफिट नहीं है, तो उस Video को उसी हाल में छोड़ देता है। इसलिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो थंबनेल है। आप थंबनेल अच्छा बनाने की कोशिश करो। अगर आपको थंबनेल बनाना नहीं आता तो उसमें भी मैंने एक सेपरेट Video बनाया, उस Video को आप जाके देख सकते हो। I hope कि आपको Video अच्छी लगेगी। अगर आपको Video अच्छी लगी तो प्लीज Video को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। इस टाइप की Video को देखने के लिए मिलते हैं नेक्स्ट Video में। Thank you so much.